Sanity का जो content होता है, वो Sanity खुछ से manage करता है, यानि कि locally stored नहीं होता है, यह तो हम लोग ने पिछले वीडियो में देखा ही था आज हम लोग बात करेंगे कि किस तरह से हम लोग अपने content का structure बनाएंगे Sanity के types का इस्तिमाल करके, कैसे हम लोग एक blog के अंदर rich text लाएंगे किस तरह से date time को structure करना है, यह सारी चीज़े इस वीडियो में हम लोग देखेंगे as well as करेंगे, एक बहुत important बात आप लोग को बताना चाहता हूँ Sanity के अंदर बहुत सारे starter examples होते हैं, यानि कि आप एक blog की template से start कर सकते हो और भी वह सारे template sanity में होती हैं, बट हमने यहाँ पर learning purposes के लिए scratch से start किया इसी series में आप लोग को बताऊंगा कि किस तरह से हम लोग एक बहुती खुबसूरत portfolio website का design बनाएंगे कम से कम मेहनत के अंदर, so stay tuned for that, चलते हैं computer screen में और सबसे पहले अपने blog के content को structure कर लेते हैं, let's get started So finally, यह रही हमारी वो folder जिसमें हमने अपनी sanity app बनाई थी, इसको मैंने यहाँ पर खोल दिया है और इसको खोलने के बाद आप लोग को एक दो चीज़े बताऊंगा सबसे पहले सबसे पहली चीज़ जो है, वो यह है कि यहाँ पर मैंने क्या किया है, कि इसको git पर push कर दी, अगर आपको नहीं पता मैं क्या use कर रहा हूँ तो यहाँ पर git के बारे में आपको जादा सोचने की ज़रूवत नहीं है, क्योंकि यार इस वीडियो को मुद्धा git तो बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, सैनिटी है तो मैं आपर आप लोग को links देते रहूँगा, code के आपको मिल जाएगा, github पे जहाँ जहाँ, जैसे-से code changes कलते रहेंगे, वो हम डालते रहेंगे दूसरी सबसे important चीज यहां पर यह है, कि सैनिटी का boosted plan अगर आप लोगों ने access नहीं किया है, और बाद में अगर आपको नहीं मिल पाया, तो यार आप मुझसे बात कहना, क्योंकि सैनिटी का boosted plan अउसका link description में, अगर आपने अभी तक claim नहीं किया, यार claim तो कर लो, कम से कर रहे हैं, अब मैं बताता हूं, आप लोगों को आगे क्या करने वाले sanity में हम लोग, तेखो, अगर हम लोग sanity को जब initialize कर रहे थे, वहाँ पर ब्लॉग का option चुनते हैं, तो हमारा काम बहुत असान हो जाता, वैना इसे बहुत असान, super duper simple हो जाता, लेकि मैंने ऐसा नही किया, उसका reason जानते हो अब क्या है, क्योंकि मैं आप लोगो सिखाना चाता था, मैं इस वीडियो का मुद्दा sanity को सीखना, समझना, और understand करना धंग से, यह चाता हूं रहे, ना कि यह कि यह हम जल्दी से ल्दी चो shortcuts हैं, उनको use करके अपनी आप बना ले, अब आ जाता हू कि जो हमारी documentation है, उसको हम खोल के रखेंगे, याद मैं तो रखता नहीं हो, आप रखते हो तो more power to you, मैं नहीं रखता भाई, तो सीरिसी बात है, ठीक है, रट्टा रट्टा मैंने कभी लगाया है, ना मुझे लगाना है कभी, तो हम लोग क्या करेंगे, sanity की documentation को देखते दे तरह बनाओ, ठीक है, जैसे की, blog है हमारा, इसके अंदर, जो actual fields होती है, ठीक है, अगर हम लोग code with airy के blog की बात करें, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर जाओं ब्लाग में, और आप लोग को ये खोल कर दिखाओं, तो यहाँ पर publish date है, title है, content है, कई चीज़े होती है, ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पर आजाओं, और यहाँ पर इसी को देख लेता हूं, ठीक है, यहाँ इसको देख लेता हूं, जावस्क्रिप टूटल को, शायद मैंने एक और tap खोली हुई है, आपर उसको बंद कर दिया है, तो यह अब अभी title है, content है, launch scheduled at लिखा हुआ है, ठीक है, अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, जो मैंने fields लिखी हुई है, सबसे पहले title लिखा है, दूसरा content लिखा है, बहुत बड़िया, लेकिन जो content का type है, यह मैं चाहता हूं, rich text हो, ठीक है, तो हम sanity के इंदर rich text, कहां से लाएंगे, यह ज़रा मैं आप लोग को दिखा देता हू तो देखो यार, to be very honest, मुझे रडटा हुआ नहीं, अगर आप मुझे यह लेके बिठाल दोना, तो मैं नहीं लिख पाऊँगा, मैं जा रहा हूं यहाँ पर, और मैं यहाँ पर देखूंगा कि किस तरह से हम लोग, rich text बनाएंगे, तो यह चीज मैं copy करूँगा यहां से, तो rich text जो होता है, sanity के अंदर एक बहुत ही कोई का आप लोगों को overview देता हूँ, कि यह लोग portable text का इस्तेमाल करते है, ठीक है, इसका जो front end की tooling है, वो पूरी open source है, ठीक है, तो हम लोग देखेंगे कि जो portable text है, जो कि आप लोग use करेंगे sanity में, वो हम front end पर कैसे और कॉमा लगा दूँगा दा कि यह रहना है, अभी blindly save करके देखता हूँ, मेरा studio कैसा दिख रहा है, ठीक है, एकदम blind save मारा था मैंने, और obviously आप पर एक दिक्कत आ रही है, मुझसे यह कह रहा ही कि भाई, आपने पहले तो इसको एक simple सी चीज बनाई थी, अब आप ऐसे क् ठीक है, आपने content को string से change करके rich text क्यों कर दिया, यह कह रहा था image से, कह रहा है वो तो हम delete करेंगे सारे और fresh blocks बनाएंगे जब हमारा schema finalize हो जाएगा तो, ठीक है लेकिन अभी यहाँ पर मैं कुछ लिख कर देखता हूँ, this is me, और यह image का option के सारा है, अगर मैं insert image पर click करूँ यहाँ पर, और यहाँ पर right click करके paste कर सकता हूँ, क्या मैं, drag और paste image, drag और paste image, select image, नहीं, मैं paste क्यों नहीं कर पा रहा हूँ, को image, शायद मैं यह control भी करके paste कर पा हूँ, could not validate the resulting portable text to insert, पता नहीं क्यों नहीं कर रहा है, बट हम क्या करेंगे, upload करतेंगे, कोई दिक्कत वाली ऐ image थी मेरे पास, वो मैं upload कर रहा हूँ, और यह upload हो जाएगी, और upload होने के बाद, यह यहाँ पर इस तरह से insert होगा, यह इसको alternative text, मालो मैंने programmer लिख दिया, अब मैं back करूँगा, और यहाँ पर programmer जो है, वो दिखाई पड़ रहा है, मैं इसको full screen पर लेके जा सकता हूँ, इस मैं मालो bullet points लिखना चाहता हूँ, yes, no, ठीक है, बिल्कुल Microsoft Word जैसे ठीक है, फिर आप यहाँ पर heading वगेरा change कर सकते हो, मालो मैं this is me को एक heading h1 मराना चाहता हूँ, तो this is me को मैंने यहाँ पर select करके h1 कर दिया, ठीक है, और मालो मैं इसको publish करता हूँ, ठीक है, तो यह मेरी sanity studio मैं जाके publish हो गया, मैं इसको अभी reload करूँगा, और आपको दिखाता हूँ, कि यह यहाँ पर, जो मैंने लिखा था, वो आ रहा है, ठीक है, तो आप देख सकते हो, तो title हो गया, content हो गया, launch schedule add जो लिखा हुआ है, वो मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, ठीक है, मैं इसको काम करेगा, मैं आपको दिखाता हूँ, तो मैंने यहाँ पर जो formatting है, वो हटा दी है, और यहाँ ठोड़ा error भी दिखा रहा है, कह रहा है कि, encountered a field that is not defined in the schema, तो मैं इसको remove field कर देता हूँ, और अभी, मालो मैं यह date insert करूँ, तो यह देको save हो गया, basically, ठीक है, तो आप देख स पढ़ी है, तो sanity तुमारा ब्लॉग का है, सबसे पहले तो, ब्लॉग sanity ठीक है, और यह करने के बाद आप देखो, यहाँ पर ब्लॉग की एक image भी होती है, ठीक है, जिसको हम display करा सकते हैं, बट अभी के लिए मैं, मैं डाल देता हूँ, डाल भी सकता हूँ, ठीक है, तो मैं ठीक है, तो मैं काम करता हूँ, यहाँ पर लिखता हूँ, image, schema type और image, यह दोनों चीज़े मैंने लिख दी, ठीक है, schema type image, यह देखो, यहाँ पर लिखा हुआ है कि किस तरह से आप लोग एक image बना सकते हो, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, title यह है, type image है, options यह है, तो अगर मा कॉपी मारूँ, ठीक है, मान लो मारूँ, ठीक है, तो यह crop वगेरा भी शायद मैं कर सकता हूँ, out of the box, let's see, ठीक है, मैंने basically यह आपर क्या है, copy paste कर लिए, sanity की website से, ठीक है, तो मैं इसका थोड़ा बहुत, title हो जाएगा, blog image, ठीक है, name हो जाएगा, blog image, ठीक है, blog img, image ही कर देता हूँ यार, इतनी भी क्या आलस है, ठीक है, type image हो गया, बागी सारी चीजे मैंने ऐसे ही कर दी, ठीक है, अब यहाँ पर देखो एक दिक्कत आ गई, क्या दिक्कत आ गई, syntax error, unexpected comma, okay, कहां पर आ रहा है, syntax error, यहाँ पर कहीं आ रहा है, okay, comma यहाँ पर लगाना होगा, programmer.png मैं बार बार डाला हूँ, this is my code, ठीक है, मालू मैंने लिखा, जो यह सेव हो गया, ठीक है, और यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर दिखा रहा है, तो इससे क्या होगा ना, जब भी कोई ब्लॉग हम लिखेंगे, तो यहाँ पर दिखाएगा, ठीक है, तो ब्लॉग सा description होगा, जो कि शायद मैं SEO के लिए भी इस्तिमाल करूँगा, तो वो एक simple सा plain text होगा, तो मैं वो चीज़ यहाँ पर डाल दूगा, copy करूँगा, content के बार डाल दूगा, meta description, तो यहाँ पर होगा, meta desc, ठीक है, type string, और यहाँ पर हो जाएगा, meta description, ठीक है, capital D कल देता भी डाल सकता हूँ, जिस तरह से, this is my first blog, please read, ठीक है, इस तरह से मैं कर सकता हूँ, sanity auto saves your work, ठीक है, मैं तरह अपना मुंदा हटा के, दिखाता हूँ आपको, यह देखो, sanity auto saves your work, which is great, ठीक है, आ जाता हूँ वापस मैं, आ गया ना, मैं वापस, हाँ आ गया, ठीक है, तो दे content तो ही है, ठीक है, यह content जो नीचे है, वो तो मैंने already डाली दिया है, और मैं idea ले रहा हूँ, कि क्या कोई और चीज इसमें add की जा सकती है, एक author add किया जा सकता है, बट उससे भी पहले तरह स्क्रॉल करके देख लेता हूँ, कोई और important चीज तो नहीं miss हो गई, नहीं, फिल और इसके अंदर में क्या करूँगा, बहुती simple सा काम करूँगा, export default, और यहां पर यह मैंने array का बंद किया, यह मैंने subject का बंद किया, और इसका नाम में रखूँगा author, type हो जाएगा document, और यह हो जाएगा author, ठीक है, title author हो जाएगा, अब यहां पर name होगा, author का obvious सी बात है, और image भी होगी, author की, ठीक है, तो मैं आपर क्या करूँगा, name में लिख दूँगा, image, और type में लिख दूँगा, image, title में लिख दूँगा, image, ठीक है, save करूँगा, और यहां पर author भी दिखना चाहिए, थोड़ी दिर बाद, क्या हो गया, वह is anity, अच्छा, यहां पर मैंने board नहीं किया author, और schema.js में add नहीं किया, तो मुझे author को add करना पड़ेगा, ठीक है, और जैसे ही मैं author को add करूँगा, आप लोग देखने या पर, यह दुबारा से author यहां पर मुझे लाकर दे दे रहे, ठीक है, एक नया बनाऊंगा author, ठीक है, जब मैं एक नया author बनाऊंगा, यहां पर मानलो मैंने title में लिखा, this is me, ठीक है, अब मैं image को मानलो upload करूँगा, और यह जो coffee की pngs को मानलो मैंने upload कर दिया, ठीक है, अब यहां पर आप लोग यह 3 dot देखना, यहां पर select का option आ रहा है, ठीक है, select image, मैं change कर सकता हूँ image, ठीक है, जितनी भी uploaded है, फिर download कर सकत हूँ ताकि किसी को भी मैं दे दूँ, और यह sanity CDN से इस image को लेकर आ जाएगा, ठीक है, same चीज़ हमने blog में भी करी है, हमारे blog के अंदर भी images है, ठीक है, तो this is great, this is amazing, ठीक है, अब यहां पर अगर मैं pencil पर click कर रहा हूँ तो आप लोग देखो, कि यहां पर यह चीज़ आ इसको एक specific part select कर सकता हूँ, यह चीज़ बहुत जादा important है, और यह चीज़ पता है कैसे आई है, मैं क्यों नहीं पा रहा है इसको पकड़के, यह क्या हो रहा है, अच्छा मैं इसको कुछ इस तरह से ऐसे करूँगा, ठीक है, सबसे पहले, एक minute जी, एक minute ही क्या हो गया, अ require करूँगा तो ऐसी आएगी, और 16.9 photo request करूँगा तो ऐसी आएगी, panorama picture ऐसी आएगी, ठीक है, तो इसने automatically hotspot and crop कर दिया, ठीक है, तो मैं इसको अभी ऐसे करता हूँ, तो यह image मेरी कुछ इस तरह से दिख रही है, अब यह काम कैसे हुआ, यह काम यहां क्यों नहीं हुआ, यहां पर जो टाइप था, इमेज कर दिया, अगर मैं यह चीज चाता हूँ, तो मुझे आपर कुछ इस तरह से image करना पड़ेगा, with these options, अब देखो, यहां पर जो fields है, इसमें मैंने लिखा name caption, ठीक है, सबसे पहले मैंने यहां पर blog image लगाया, hotspot true, ठीक है, hotspot true करने से यह जाती है, तो देखो, options में मैंने hotspot true कर दिया, फिर मैंने इसके अंदर एक caption भी add किया, ठीक है, अब आप लोग को मैं sanity में reference के बारे में बताना चाहता हूँ, तो मैं आपर मानलो reference, reference, हाँ, ठीक है, तो reference में क्या होता है, मैं आपको बताता हूँ, कि हम क्या करेंगे, किसी author होगा, ठीक है, author का है, यहाँ पर है, ठीक है, और इसका title क्या होगा, author, ठीक है, name क्या होगा, author, ठीक है, मानलो में आप इसको author करता हूँ, title author कर दिया, type reference है, reference to what, reference to author, ठीक है, कुछ इस तरह से मानलो में करता हूँ, ठीक है, और name यह होगया, type इसका author होगया, fields यह होगय सारे ठीक है मैं जस्ट इसको double check करता हूँ और टाइप इसका अबजेक्ट होगा ठीक है टाइप object होगा title author name author type reference reference to what author ठीक है तो इस तरह से हम लोग कर सकते हैं इसमें और अब यहाँ पर मुझे author field देखने को मिलेगी जैसे कि आप देख सकते हूँ ठीक है तो author मानलो मैं create करता author एक हैरी create करता हूँ ठीक है author में क्या मैंने रखा हुआ है सिर्फ title रखा हुआ है और एक image रखे हूँ यह मानलो यह हैरी है ठीक है नहीं image मेरे पस कोई दूसरी मुझे बहुत लोग हसेंगा असो publish कर दिया author ठीक है अब एक बार यह author मैंने publish किया मैं ब्लॉग में आकर अर हमें नीचे scroll करूंगा दिंचे scroll करने के बाद heri को search करूंगा और no prizes for guessing heri आ जाएगा ठीक है और यहीं से create new भी कर सकता था ठीक है अगर में मानलो हटा दूँ इसको ठीक है मानलो मैं इसको हटा दूँ clear ठीक है में एक नया भी heri है heri नहीं author add कर सकता था new heri नहीं कर सकते head म मालो मैfil author का नाम लिखता हूँ रोहन ठिक है published करूं image मने डाली नहीं है मैं चाहूं तो image भी डाल सकता हूँ रोहन की मालो मुझे यात रहता है रोहन की image घ्रिम ठाली नहीं तो रोहन की image मैं याँ से डालूगा अपलोड पन्लिक करूंगा और ये है, रोहन रहे कांगिए, रोहन अभी तो थे- रोहन तुम यहां पर रहे रहे तूम ठीक है, रहा रहहन, अब यह रहा रोहन की मेश जा है ठीक है, इसको भी पबलिश कर दिआ है मैने मैंने लिकल की ढ़ने का है मैंने यह ठीक है जाब वसकर टुटोरियल ठीक है तो यहाँ पर मैंने author डाल दिया ठीक है और created मैंने यह डाल दिया तो यह जो हमारा blog है वो एकदम ready है हमने author भी add कर दिया है शायद author में आप थोड़ा सा description भी add करना चाहता हूं मैं तो मैं यहाँ पर लिख देता हूं desc और type string रहेगा और about about करता हूं इसको भी about कर देता हूं ठीक है अब क्या होगा कि मैं लिख सकता हूं author के बारे में ठीक है अब जैसे रोहन है ठीक है रोहन के बारे मानलो मैं लिखता हूं passionate copy pasteer ठीक है bug finder ठीक है और coffee to code converter ठीक है तो इस तरह से लिखके मैं publish कर सकता हूं इसको और मैं अपने बारे में भी वह चीज़े लिख सकता हूं लिखोंगा नहीं लेकिन भी यहाँ पर और this is me के कि आपका जो यह document test का एक और draft बनके save हो जाता है ठीक है तो अभी क्या होगा कि एक draft version बने चुका है sanity के अंदर और मैं चाहूं तो publish कर सकता हूं चाहूं तो नहीं करूं अगर मैं इसको अभी changes करके नहीं रखे हों यहाँ पर यह publish वाला बटन जो है यह इस तरह से disabled रहेगा अगर किसने यहाँ पर कुछ भी कि हमारी portfolio website की कुछ fields जो कि हम आने वाले videos में बनाएंगे तब बनाएंगे जब हमें उनकी ज़रूरत पढ़ेगी अभी मैं उन fields को नहीं बनाऊँगा हमारे portfolio website के अंदर हमारी skills के बारे में हमारी और भी चीज़ों के बारे में लिखा होगा वो सारा content हम चाहेंगे sanity studio से है कि हम उसको future में change भी कर पाएं तो अगर आपने अभी तक मैं दुबारा बोलना हो ये बात कि जो boosted plan है उसको access नहीं किया तो कर ले ना ठीक है यार free में मिल रहा है यार claim कर लो तुम्हारे लिए कह रहा हूं ठीक है ना और उसी के साथ-साथ ये sanity की जो playlist आसको bookmark करके save भी क लेना अभी के लिए इस वीडियो में इता है गाइस thank you so much guys for watching this video and I will see you next time